आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ छह झटपट और आसान nutritious breakfast की रेसिपीज़। आज की इन रेसिपीज़ में मैं इस्तेमाल करूँगी ओट्स का, जिसमें है प्रोटीन, आयरन, फाइबर, जिससे मिलती है लॉन्ग लास्टिंग एनर्जी आज के बिजी लाइफस्टाइल के लिए।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
ओट्स का पोहा बनाने के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा मूंगफली लेंगे और इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली इसमें ऑप्शनल है, अगर आप मूंगफली नहीं पसंद करते हैं तो आप इसकी जगह हरा मटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मूंगफली को मैंने ऐसे बिना तेल के भून लिया है और मूंगफली आप चाहिए तो भुना हुआ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो उस केस में आप ये प्रोसेस स्किप करें। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच राई, आधी छोटी चम्मच जीरा, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और करी पत्ता। इन सबको थोड़ा सा तेल में भून लें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ डाला मैंने। प्याज को मैंने लंबाई में काटा है, आप चाहिए तो इसे बारीक काट सकते हैं। तो यहाँ पे प्याज को एक मिनट के लिए भून लें। जैसे ही प्याज थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे हम इसमें एक मीडियम साइज़ के टमाटर कटा हुआ डाल देंगे। बहुत लोग पोहा में टमाटर नहीं डालते हैं, लेकिन जब आप ओट्स का पोहा बनाएं तो उसमें टमाटर का इस्तेमाल मैं सजेस्ट करूंगी कि आप करें, क्योंकि ओट्स को हमें पानी से वॉश नहीं करना है पोहे की तरह। तो ओट्स जो है ना वो टमाटर और प्याज के स्टीम में पकेगा। तो यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर डाला, इसके साथ स्वाद के अनुसार नमक या फिर एक छोटा चम्मच नमक डाल दें और इन दोनों को ऐसे मिला दें। हल्दी को भी पका लेना है, इसलिए आप इसे पहले डाल दें। अगर आपको गाजर पसंद है तो आप इस पोहे में गाजर भी ऐड करें, उससे ये और भी टेस्टी लगता है। मिला दें इन तीनों को। जैसे ही सब्जियां थोड़ी पक जाएंगी हम इसमें डाल देंगे ओट्स। तो यहाँ पे एक कप हम ये ओट्स डाल देंगे। Saffola oats में है सॉफ्ट ग्रेन्स, जिससे ये most of the breakfast recipes में इजीली ब्लेंड हो जाता है। इसीलिए आज की सारी रेसिपीज़ में मैं Saffola oats का यूज़ करूँगी। तो ओट्स को पानी से वॉश नहीं करना है, आप इसे डायरेक्ट ऐसे ही कढ़ाई में डाल दें। ओट्स डालने के बाद पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तब हम इसके ऊपर पानी स्प्रिंकल करेंगे, मतलब पानी का छिड़काव करेंगे। तो पानी ऐसे बेस में एक साथ ज़्यादा नहीं डालें, थोड़ा सा पानी आप अपने हथेलियों पे ऐसे रख के और चारों तरफ ऐसे स्प्रिंकल कर दे। ये दो से तीन बार आपको करना है। तो यहाँ पे मैंने ये दो बार पानी डाला। पानी डालने के बाद हम इसे वापस ऐसे मिक्स करेंगे और ढक के रख देंगे, मतलब धीमी आंच पे पकाएंगे। उससे क्या होगा, जो पानी से स्टीम क्रिएट होगा उससे ओट्स जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तीन मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएं। तो ये हमारा ओट्स जो है वो सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ मूंगफली। तो यहाँ पे ये मूंगफली डाला मैंने और मूंगफली डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे। मूंगफली को आप पहले नहीं डालें क्योंकि पानी डालने के बाद ये जो है वो सॉफ्ट होने लगेंगे, तो इसलिए आप इसे लास्ट में ऐड करें। तो ये हमारा पोहा जो है वो बन के तैयार हो गया है। तब हम क्या करेंगे कि इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और इसके बाद नींबू का रस डालेंगे। तो नींबू का रस जो है ना वो गैस बंद करने के बाद डालेंगे।
तो यहाँ पे इसे मिला दिया मैंने। अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देते हैं और इसके बाद लास्ट में नींबू का रस डाल के हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो हो गया ना एकदम सुपर टेस्टी नाश्ता। तो नॉर्मली हम हमेशा नाश्ते में पोहा ही बनाते हैं, तो अगर आप ओट्स से एक बार पोहे जैसे इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है और टेस्ट इसका अमेजिंग आता है। सर्व करने से पहले आप इसके ऊपर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और नींबू डाल के गर्मा गर्म सर्व करें। ओट्स और मूंग का डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप भिगोया हुआ हरा मूंग लिया है। इसे हम ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे। इसके साथ हम डाल देंगे इसमें अदरक और हरी मिर्च। तो यहाँ पे दो इंच अदरक डाल दें, एक हरी मिर्च डाल देंगे। फिर हम इसमें एक चौथाई कप के करीब पानी डाल देंगे। जार का ढक्कन बंद करके हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो ये हमारा मूंग का पेस्ट जो है वो बन के तैयार हो गया है। अब हम ओट्स को ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे आधा कप ओट्स ले लेंगे और इसे ग्राइंडिंग जार में डाल के इसका एक फाइन पाउडर बना लेंगे। एक कप मूंग के लिए आधा कप ओट्स का इस्तेमाल करें। तो ये हमारा ओट्स का पाउडर बन के तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम फाइन पाउडर बनाया मैंने। अब हम क्या करेंगे कि एक मिक्सिंग बोल ले लेंगे और इसमें डाल देंगे ये मूंग का पेस्ट और उसके साथ ये ओट्स डाल देंगे। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे या फिर एक छोटे चम्मच नमक। मिला दें इन दोनों को अच्छे से। अब हम इसमें पानी डाल के इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी थिन करेंगे। तो यहाँ पे पानी डालें और इसे एक बार मिक्स करें। ध्यान रहे कि ओट्स डालने के बाद ये जो बैटर है वो थोड़ा फर्मेंट होगा, तो आप इसे ऐसे ढक दें और 10 मिनट के लिए रख दें। 10 मिनट बाद हम इसे वापस एक बार मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें पानी डाल के इसे और थिन करेंगे। तो यहाँ पे ये पानी डाल के इसे अच्छे से मिला दें। तो ये हमारा डोसा का बैटर तैयार हो गया, जिसमें हमें इनो या सोडा नहीं डालना है। तवे को थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर लेंगे। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा इसके ऊपर थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करें ताकि इसका टेम्परेचर जो है वो डाउन हो जाए। तो यहाँ पे ये पानी स्प्रिंकल करें और इसके बाद इसे ऐसे किचन टिश्यू से पोंछ दें। अब हम इस पे बनाएंगे डोसा। तो जब भी आप डोसा बनाएं ना तो ये प्रोसेस ज़रूर फॉलो करें कि पहले तवे को तेल और पानी से पोंछ दें और उसके बाद बैटर को ऐसे सेंटर में डाल के और इसके बाद एक डायरेक्शन में आप इसे ऐसे घुमाएं। ध्यान रहे बैटर को स्प्रेड करते वक्त गैस का फ्लेम लो रखिए और जब बैटर अच्छे से स्प्रेड हो जाए तब आप गैस का फ्लेम हाई कर दें। किनारों पे और इसके ऊपर हल्का सा तेल या घी लगाएं और उसके बाद जैसे ये नीचे से ब्राउन हो जाएगा हम इसे निकाल के गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। आप इसे नारियल की चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। Oats omelette बनाने के लिए सबसे पहले हम एग वाइट्स ले लेंगे। तो उसके लिए अंडे को फोड़ के सिर्फ वाइट वाला पोर्शन जो है वो हमें निकाल लेना है। तो यहाँ पे इसे तोड़ा मैंने और एक साइड ऐसे ये यॉक को कर दें तो इससे क्या होगा, एग वाइट जो है वो बहुत ही आसानी से नीचे आ जाएगा।
ये देख सकते हैं आप। तो इसी तरीके से जितने अंडे का ऑमलेट आपको बनाना है आप एग वाइट निकाल के बना सकते हैं। मैं यहाँ पे दो अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो एग यॉक निकालने के बाद हम क्या करेंगे कि इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई सब्जियाँ। तो सब्ज़ी आप अपने पसंद के इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पे प्याज डाला है, इसके साथ ये ब्रोकली डाला है, साथ में ही हम इसमें ये हरी मिर्च डाल देंगे, गाजर डाल देंगे, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ओट्स। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच ओट्स डाल दें। दो अंडे के लिए दो बड़े चम्मच ओट्स जो है वो काफ़ी है। ओट्स डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो स्वाद के अनुसार नमक डाल दें और इसके बाद इसे अच्छे से मिला दें। तो ये हमारा ऑमलेट का मिक्सचर जो है वो बनके तैयार हो गया है। तब हम चलते हैं ऑमलेट बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए एक पैन को तेल, घी या बटर से ग्रीस कर ले, जो भी आपको पसंद है। और इसके बाद ये जो ऑमलेट का मिक्सचर है वो ऐसे सेंटर में हम डाल देंगे। वैसे ऑमलेट बनाना और चीला बनाना तो बहुत लोगों को, मतलब मैक्सिमम लोगों को आता है। तो यहाँ पे ये बैटर डाल दें और उसके बाद इसे अच्छे से स्प्रेड कर दें। टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए आप चाहिए तो इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और चीज़ भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, लेकिन हाँ थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो जो है ना वो इसके टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल नहीं करें। जैसे ही ऑमलेट एक साइड से पक जाएगा हम इसे ऐसे सावधानी से पलट देंगे और दूसरे साइड से भी पका लेंगे। तो ये हमारा हेल्दी ऑमलेट जो है वो बन के तैयार हो गया है। तब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। आप चाहिए तो इसके साथ ब्राउन ब्रेड या फिर अपने पसंद का कोई भी फ्रूट लेके आप इसके साथ सर्व कर सकते हैं। ओट्स की पूरी बनाने के लिए एक कप हम ओट्स ले लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो जार का ढक्कन बंद करके आप इसका फाइन पाउडर बना लें। इसे हम एक मिक्सिंग बोल में डाल देंगे और इसके साथ डाल देंगे एक चौथाई कप गेहूं का आटा। गेहूं का आटा इसे बाइंडिंग में मदद करेगा। फिर हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इन सबको मिला के हम पानी डाल के इसे गूंद लेंगे। इसे गूंदने के लिए नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करें, गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडा पानी ना इस्तेमाल करें। डो बनाने के बाद आप चाहिए तो इसका तुरंत पूरी बना लें या फिर इसे 10 मिनट के लिए रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे ऐसे तुरंत लोई बना लेती हूँ और इसके बाद चलते हैं इसे रोल करने के प्रोसेस में। तो रोल करने के लिए सूखा आटा या फिर ये ओट्स का फ्लोर लगा लें और इसके बाद इसे रोल कर लें। तो पूरी जो है वो अच्छे से रोल कर ली हमने। अब हम इसे गर्म तेल में डाल के तल लेंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म तेल में पूरियों को डाल दें और हाई फ्लेम पे ऐसे पलट के दोनों साइड से फ्राई करें। ध्यान रहे पूरी तलते वक्त गैस का फ्लेम हाई रखें और तेल बहुत ज़्यादा गर्म है तभी ये पूरी जो है वो बहुत अच्छे से फूलता है। तो अब हम इन्हें पलट देंगे और दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारे ओट्स की पूरी जो है वो बन के तैयार है। तब हम इसे निकाल लेते हैं। आप इस पूरी को पनीर की सब्जी, आलू की सब्जी या फिर अपने पसंद की किसी भी सब्जी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें।
ओट्स वेजी चीला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप ओट्स लिया है। इसे हम एक मिक्सिंग बोल में डाल देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच बेसन। तो मैं यहाँ पे दो ही चम्मच बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ। बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डाल दें, बारीक कटा हुआ हम इसमें गाजर डाल देंगे। इसके साथ हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ में ही यहाँ पे ये बीन्स डाल दें, धनिया पत्ता डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक थिक बैटर बनाएंगे। ध्यान रहे हमें इस ओट्स को और बेसन जो सब्जी के साथ मिक्स किया है ना, इसे हमें थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रखना है ताकि ओट्स जो है वो थोड़ा फूल जाए। तो यहाँ पे हम बोल को कवर कर देंगे और 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट बाद हम इसे वापस एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे ओट्स जो है वो फूलने के बाद थोड़ा सा थिक हो जाता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा पानी मिला के इसकी जो थिकनेस है वो कम कर देंगे। आप इसमें टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए हल्दी, लाल मिर्च और गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हल्दी डाला, लाल मिर्च पाउडर डाला और एकदम एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला मिला दे इसे। अब हम चलते हैं चीला बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा तेल लगाएं। जैसे ही पैन गर्म हो जाएगा तेल को अच्छे से स्प्रेड कर दे। उसके बाद या फिर बड़े साइज का या फिर छोटे साइज का आप ऐसे मिनी चीला बना सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास बड़ा तवा है तो मैं यहाँ पे दो तीन चीला एक साथ बना लेती हूँ। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से पक जाने देंगे। ध्यान रहे इसे पकने में थोड़ा समय लगता है तो आप थोड़ा सा पेशेंस के साथ इसे पकाएं। और जैसे ही ये दोनों साइड से अच्छे से पक जाएगा, मतलब जो ऊपर की लेयर और नीचे की लेयर जो है वो ब्राउन दिखने लगेगी, तब हम गैस को बंद करके इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा ओट्स वेजी चिल्ला जो है वो बन के तैयार हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम गैस को बंद कर देंगे और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। आप इस चिल्ला को केचप के साथ खाएं, चटनी के साथ या फिर दही के साथ खाएं, सबके साथ ये परफेक्ट जाता है। इंस्टेंट oats smoothie बनाने के लिए एक चौथाई कप हम ओट्स ले लेंगे और इसे ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच भिगोए हुए बादाम, एक बड़ा चम्मच हम इसमें मिक्स सीड्स डाल देंगे, एक भिगोया हुआ डेट डाल दें। फिर हम इसमें एप्पल या बनाना डाल देंगे। एप्पल या बनाना में जो फ्रूट आपको ज़्यादा पसंद है आप उसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आप डाइट पर्पज़ से कर रहे हैं तो आप एप्पल का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे वाले केला डाल दिए हैं, थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर डाल देंगे और इसके बाद इसमें दूध डाल देंगे। तो एक गिलास आप इसमें दूध डाल दें, जार का ढक्कन बंद करके अब हम इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो एकदम ये एक कंप्लीट ऐसे ब्रेकफास्ट की रेसिपी है, मतलब इसके बाद ना आपको कुछ भी खाने की इच्छा भी नहीं होगी और ज़रूरत भी नहीं होगी। तो यहाँ पे इसे हम सर्विंग ग्लास में डाल देंगे। ये देखिए एकदम थिक शेक बनता है। तो आप एक बार इस हेल्दी स्मूदी की रेसिपी को ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा।
तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये सुपर टेस्टी रेसिपीज़ आपको पसंद आई होगी। अगर आज का ये वीडियो पसंद आया तो आप अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ इसे शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।